नमस्कार दोस्तों वैदिक पंचगव यूट्यूब चानल में मैं अर्चना आप सभी का स्वागत करती हूँ दोस्तों भारत में देशी गाय के दूद के महिमा और इसके औशदी गुनों को प्राचिन काल से माना गया है गाय ना सिर्फ अपने दूद से बलकि अपने गोमू स्निग्द वात पित्त नाशक रक्त विकार नाशक और बुड़ापे के समस्तरोगों का नाशक है परन्तु हमारे यहां गाय बेचकर भैस और जलसी यानिके विदेशी नसले की गाय खरीदी जा रही है जिसके परिणाम स्वरुप नई पीड़ी आलसी और मंत बुद्ध्य होती जा रही है दोस्तों गाय का दूद्ध मानव के लिए एक संपूर्ण वोजन है क्योंकि इसमें प्रोटीन्स विटेमिन्स कैल्शियम कार्बोहेड्रेट्स पैट मिनरल्स एंजाइम्स आयन आदि सभी गुन होते हैं दोस्तों जिस गाय की पीड़ पर कंधा याने वश इसमें विशनाशक तत्व होते हैं जो किसी भी प्रकार के इंफिक्षन से हमें बचाते हैं और हमारी इम्मिनिटी पावर बढ़ाते हैं दोस्तों दूद में भी सबसे जादा लाब दायक दूद धारशन दूद होता है जो डिरेक्ली गाय के स्थन से निकाल के सेवन किया जाता है या फिर गाय के स्तन से निकालने के बाद 10 मिनिट के भीतर ही पिया जाता है ऐसा दूद्ध याने अम्रूत समान होता है जिसकी कीमत हम करोणों में भी नहीं कर सकते तो दोस्तों आपको जहां भी जितनी भी कीमत पर ऐसा धारोशन दूद्ध मिल जाए आप उसका आप अपने किसी भी जटिल से जटिल रोग से भी जल से जल चुटकारा पा सकते हैं दोस्तों अलग-अलग रोगों में गाय के दूट का और गोमूत्र का सेवन किस प्रकार करना है यह मैं आपको आने वाले वीडियो में बताती रहूंगी तो हमारे चैनल को जल्दी से सब सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकॉन पर भी क्लिक करें जिससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिल जाएंगे आपको आज का हमारे यह वीडियो कैसा लगा यह हमें जरूर बताईए तब तक के लिए धन्यवार